जब किसी को पेड़ों में दर्द होता है तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है, पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है, यानी कि लोअर एब्डोमिनल पेन होने लगता है। इस कंडीशन में काफ़ी ब्लोटिंग होती है, डिस्कम्फर्ट रहता है, पेशेंट कुछ खाता पीता नहीं है, भूख नहीं लगती है, कुछ भी खाना खाने की इच्छा नहीं होती है और इसके साथ ही पानी पीने का भी मन नहीं होता। अगर पी लेते हैं तो ये दर्द और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों, इसके कई रीजंस हो सकते हैं पेड़ू में दर्द होने के, जैसे कि महिलाओं में मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स होते हैं, यानी कि हर महीने जब पीरियड्स आते हैं तो अचानक से ही मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स होने लगते हैं, यानी कि ऐठन मांसपेशियों में होने लगती है, तो पेट के निचले हिस्से में ही महिलाओं के दर्द होने लगता है। या फिर अगर किसी महिला के यूट्रस में कोई प्रॉब्लम आ जाती है, जैसे कि सिस्ट हो जाती है या फिर फाइब्रॉइड्स हो जाते हैं या फिर एंडोमेट्रियोसिस की प्रॉब्लम हो जाती है, तो इस कंडीशन में भी पेड़ू में दर्द होने लगता है। पुरुषों में प्रोस्टेट ग्लैंड होती है जो बढ़ जाती है, उम्र के साथ साथ प्रोस्टेट ग्लैंड का साइज भी बढ़ जाता है, तो जिसको प्रोस्टेटाइटिस बोलते हैं, तो इस कंडीशन में भी पेड़ू में दर्द होने लगता है। इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि जो बड़ी आंत होती है उसमें इन्फेक्शन हो जाता है, या फिर कई बार पेचेस बन जाती है जिसे डिसेंट्री कहते हैं, या फिर डायरियल कंडीशन में भी पेट के निचले हिस्से में दर्द होने लगता है। कई बार अपेंडिसाइटिस हो जाता है, तो इस कंडीशन में भी पेड़ों में दर्द होने लगता है। कई लोगों को कब्ज की प्रॉब्लम रहती है, बहुत ही ज़्यादा स्टूल हार्ड हो जाता है, तो इस कंडीशन में भी पेड़ों पे दर्द होने लगता है। इसके अलावा और भी कई रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि किडनी स्टोन्स का हो जाना या फिर किडनी में सिस्ट का हो जाना, यानी कि गुर्दे में पथरी जिन लोगों को हो जाती है तो उनको भी पेड़ों पे दर्द होता है। ये दर्द पीछे के साइड पीठ की तरफ भी जाता है। अपने इस वीडियो में जानेंगे मेफ्टाल स्पास टैबलेट के बारे में, ये किस तरह से इन सारी समस्याओं को ठीक करती है। दोस्तों, ये किसी बीमारी का इलाज तो नहीं करती है, लेकिन ये दर्द से रिलीफ दिलाती है। अगर किसी के पेड़ों पे दर्द हो रहा है, मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स हो रहे हैं, अचानक से ही दर्द हो रहा है, मांसपेशियों में ऐंठन होने लगी है, जो स्टमक होता है उसकी जो मसल्स होती हैं उनमें पेन होने लगता है सडनली, तो उसमें ये रिलीफ टैबलेट दिलाती है। तो अपने इस वीडियो में यही जानेंगे। दोस्तों, ये मेफ्टाल स्पास एक ब्रांड नेम होता है, इसमें जो कंटेंट्स होता है, मेडिसिन होती है, डाइसाइक्लोमाइन टेन एम जी होता है और इसके साथ ही मेफेनामिक एसिड ढाई सौ एम जी होता है। दोस्तों, जो डाइसाइक्लोमाइन होता है ये एक एंटीकोलिनर्जिक ड्रग होती है जो मसल्स को रिलैक्स कर देती है, या फिर पेट की जो मसल्स होती हैं उनमें क्रैम्प्स होने लगता है तो उसको ठीक करती है। और इसके साथ में जो मेफेनामिक एसिड होता है एक तरह का N S A I D drug होता है, यानी कि non steroidal anti inflammatory drugs की कैटेगरी से आती है, जिसको पेन किलर भी बोलते हैं। दोस्तों, जब ये मेडिसिन किसी को दी जाती है तो मेफेनामिक एसिड जो सर्टेन रिलीज ऑफ केमिकल्स होते हैं ब्रेन में जो दर्द के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जैसे कि प्रोस्टाग्लैंडिन होता है, इसके रिलीज को ये कम कर देती है, जिससे कि पेशेंट का जो दर्द होता है धीरे धीरे कम हो जाता है। तो जान लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसको किस तरह से पेशेंट्स को देना चाहिए। अगर कोई पेशेंट अडल्ट है तब उसको दिन में तीन बार तक इस टैबलेट को दे सकते हैं, या फिर सुबह शाम पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग दे सकते हैं, या फिर जरूरत पड़ने पर भी इस टैबलेट को दे सकते हैं।
इसको गुनगुने पानी के साथ लेना चाहिए और इसको खाली पेट नहीं लेना चाहिए। तो अब जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, इस टेबलेट को लेने से क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों, इस मेडिसिन को लेने से कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि नोजिया एंड वॉमिटिंग, यानी कि मितली लग सकती है, उल्टियाँ हो सकती हैं। इसके साथ ही एसिडिटी हो सकती है पेट में, और इसके साथ ही ब्लड विजन यानी कि धुंधला पेशेंट को दिखाने लगता है, या फिर स्लीपीनेस यानी कि नींद जैसी पेशेंट को लगने लगती है, वीकनेस लगने लगती है, माउथ ड्राई होने लगता है यानी कि मुंह सूखने लगता है। तो ये कॉमन साइड इफेक्ट किसके होते हैं, या फिर इसके अलावा भी कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको ऐसे कोई साइड इफेक्ट दिखें या फिर इसके अलावा कुछ साइड इफेक्ट दिखें, तब आपको तुरंत अपने फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। तो अब जान लेते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में, कौन से पेशेंट्स को इस टेबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, जो लोग अल्कोहल लेते हैं तो उनको इस टेबलेट को अवॉइड करना चाहिए, और इसके साथ ही अगर कोई ड्राइविंग करता है तो डॉक्टर से सलाह ले लेनी चाहिए, क्योंकि इसको लेने से कुछ स्लीपीनेस जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, वीकनेस लग सकती है। इसके अलावा अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है या फिर लैक्टेशन वुमेन है यानी कि बच्चे को दूध पिलाती हैं, तो ऐसी महिलाओं को बिना डॉक्टर के एडवाइस के इसको नहीं लेना चाहिए। और इसके साथ ही अगर किसी पेशेंट को किडनी डिजीज़ है, लीवर डिजीज़ है या फिर हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो ऐसे लोगों को भी इस टेबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इसके साथ ही अगर कोई पहले से ही आप एन एस मेडिसिन ले रहे हैं, पहले से ही पेन किलर ले रहे हैं, तो इस मेडिसिन को बिल्कुल भी ना लें। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आपको समझ में आया होगा अगर किसी पेट में दर्द होता है, मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स होते हैं, पेट के निचले हिस्से में दर्द हो रहा है, तो इस कंडीशन में मेफ्टल स्पास टैबलेट किस तरह से वर्क करती है और किस तरह से लेना चाहिए। अगर आप किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, इस मेडिसिन के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, तो कमेंट करके बता सकते हैं। instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस Video ko like करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कैसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।